Hello student, today I am going to teach you mouth and buccal cavity. तो इसको पढ़ने से पहले आप लोगों को हमने बताया था कि ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में कौन कौन से पार्ट्स जो होते हैं इन्वॉल्व होते हैं। तो उन्हीं पार्ट्स को जानने के बाद आप लोगों के मन में कई सवाल आए थे, कई क्वेश्चन आपके मन में आए थे। जैसे आप लोगों के मन में आया था कि गिंगिवा क्या है, जिसे गम बोलते हैं, और सलेवरी ग्लैंड्स की हिंदी क्या होती है, और कई लोगों ने पूछा था कि पैंक्रियाज क्या करता है। तो आप लोगों को जितने भी पार्ट्स मैंने बताया है उसका एक एक का डिटेल हम शुरू से बताएंगे। कहने का मतलब है कि अगर माउथ से शुरू हुआ है तो टंग पे जाएगा, फिर ओसोफेगस में, स्टोमक में, पैंक्रियाज, स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन, फिर रेक्टम। तो इन सब के बारे में आपको हम डिटेल में पढ़ाएंगे, आप लोगों को कुछ छोड़ेंगे नहीं। आप लोगों के जो बुक में है उससे हम ज़्यादा ही पढ़ाएंगे आपको, क्योंकि आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो आपको आज जो टॉपिक है उसका नाम है MOUTH AND BUCCAL CAVITY। तो बकल कैविटी जो कोई हिंदी होती है उसका नाम होता है मुख गुहा। तो आइए उसके पहले हम आपको बताते हैं कि मुंह खोलने के बाद क्या दिखता है। तो सबसे पहले आपको जो दिख रहा है ये देखिए, आपका दांत दिख रहा है, अच्छा दांत लग रहा होगा। इसमें देखिए जो गिंगिवा होती है वो जो होती है दांत के ऊपर जो बोन्स है हमारे दांत की, जो ऊपर की बोन्स जिसमें दांत हमारा फिट रहता है, उस बोन्स में दांत हमारा फिट रहता है। अगर आप दांत को बहुत ज़्यादा बल लगा खींच देंगे तो दांत निकल जाएगा, क्योंकि आपका दांत जो है वो बोन्स में फंसे होते हैं। तो जो गिंगिवा होती है वो बोन्स को ढकी रहती है। अगर आप ज़्यादा ब्रश करते रगड़ते रहेंगे रगड़ते रहेंगे तो आपकी जो ये गिंगिवा है, गम जो है, ये हट जाएगी, और जब ये हट जाएगी तो आपका जो हड्डी दिखने लगेगी और आपका दांत लंबा लंबा दिखने लगेगा, ठीक है। तो चलिए आपको दिखाते हैं बकल कैविटी। ये देखिए आपकी बकल, आपने मुंह खोला खाना खाने के लिए और आपकी सब बकल कैविटी दिख गई। क्या क्या है इसमें ये देखिए। सबसे नीचे की बात करते हैं तो लोअर लिप होता है, ठीक, लोअर लिप। और इसके ऊपर जो दांत होता है उसका मेन आपको पार्ट्स हम समझाएंगे। देखिए जो दांत होता है आगे का जो चार दिख रहा है पतला पतला, ये होता है इंसाइजर।
इंसीजर्स कई लोग बोलते हैं, इंसाइजर्स बोलते हैं। तो देखिए जो इंसाइजर्स होते हैं ये आपके किस काम आते हैं, पहले इसके बारे में बता देते हैं। और सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि जो इंसाइजर होते हैं किस काम के लिए होते हैं और कितने आपके टीथ होते हैं आपके माउथ में। तो माउथ में जो टीथ होते हैं वो थर्टी टू होते हैं, सिक्सटीन नीचे होते हैं, सिक्सटीन ऊपर होते हैं। तो देखिए इंसाइजर जो होते हैं ऊपर भी इंसाइजर होगा, देखिए तो इंसाइजर नीचे और इंसाइजर ऊपर जो होगा ये किसके काम आता है, किसी चीज़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने के लिए। आप रोटी खा काटते होंगे, ब्रेड काटते होंगे, बिस्कुट काटते होंगे तो आगे वाले भाग से काटते हैं, ये नहीं कि नीचे अंदर ले जाके जो है मोलर से काट देंगे, नहीं, आप इंसाइजर से क्या करते हैं, कोई चीज़ छोटे-छोटे टुकड़ों में काटते हैं। अब बाकी देखिए गिंगिवा यहाँ पे भी दिखाया गया है। अब देखिए प्री मोलर्स से पहले आपका एक कैनाइंस, जो कैनाइन होता है ये बहुत ही नुकीला होता है। आप पतंग उड़ाते हैं, धागा काट देते होंगे इसी से, आप कोई धागा काटना चाहते हैं तो इसी कैनाइन से काटेंगे। लेकिन इसका जो मेन काम बनाया गया है कि किसी को चीर दीजिए। चीरने का मतलब आप मान लीजिए कोई प्लास्टिक है उसको फाड़ना चाह रहे हैं तो उससे चीर देंगे। आप जो है वैसे मुंह से प्लास्टिक इस समय मत फाड़िएगा क्योंकि वायरस कहीं भी हो सकता है। तो जो कैनाइंस होते हैं ये असलियत में मांस के टुकड़े को फाड़ने के लिए होते हैं। मतलब आप मीट खा रहे हैं तो उसको चीरने के लिए जो है ये काम आता है। अगला जो है देखिए प्रीमोलर्स। देखिए प्रीमोलर्स और मोलर्स, जो प्रीमोलर्स और मोलर्स होते हैं ये ग्रिंडिंग में काम आते हैं। आप किसी चीज़ को ग्रिंड कर रहे हैं, एकदम महीन करना चाह रहे हैं, पीस दे रहे हैं, तो आप लोग देखते होंगे पीस देते होंगे। तो ये हो गया आपका दांत। ये दांत का अलग-अलग काम है, ठीक। जैसे आप लोग चौभर बोलते हैं, ये चौभर टूट गई तो वो मोलर्स होते हैं। अगला देखिए इसी में अब आपकी बात आती है किस पर, जो आपका बकल कैविटी है उसी में आपकी टंग भी है। तो टंग के ठीक नीचे, चलिए इसको छोड़िए, अभी हम जो मेन चीज़ बता रहे हैं कि जब हम कोई फूड लेते हैं अपने शरीर में, चाहे इंसान हो चाहे एनिमल्स हो, जब भी वो खाना लेता है तो सबसे पहले वो किस में डालता है, अपने मुंह में डालता है। जब मुंह में रखेगा तब उस प्रोसेस को हम बोलते हैं इंगेशन। क्या बोलते हैं? इंगेशन।
तो जब इंगेशन हो जाता है तो जैसे ही इंगेशन होता है तो हमारे जीभ के जो निचला हिस्सा जिसमें लिखा गया है, देखिए टंग के नीचे लिखा हुआ है लिंगुअल फ्रेनुलम। तो जो लिंगुअल फ्रेनुलम होता है उसी के थोड़ा सा नीचे देखिए लिखा है openings of the submandibular ducts. यहीं से आपकी जो निकलती है सलाइवा निकलती है। अब सलाइवा कैसे निकलती है? क्योंकि यहीं पर पाई जाती है सैलिवरी ग्लैंड्स। जो सलेवरी ग्लैंड्स होती हैं जिसे बोलते हैं लार ग्रंथि, जो लार ग्रंथि होती है उसी से क्या निकलती है? लार निकलती है, सलाइवा निकलती है, ठीक है, जो डक्ट्स के रूप में होती है। आप सोचेंगे कि कैसे लार निकलती है। मान लीजिए आपका खूब यम्मी फूड बना है, टेस्टी, आप आइसक्रीम देख लिया, आपने कोल्ड ड्रिंक देख लिया, जो आपको एकदम लगता है कि इसके बिना ज़िंदगी अधूरी है, ये हम खा लेंगे तो हमारा एकदम मन भर जाएगा। आपका फेवरेट जो फूड होगा उसको जब देखेंगे या उसकी खुशबू आपके नाकों तक जाएगी तो आपके मुंह में पानी आ जाएगा। और वो पानी कहाँ से आएगा? सलेवरी ग्लैंड से। जो सलेवरी ग्लैंड्स होती हैं जिसे, जिसमें से क्या निकलता है? सलाइवा निकलता है, लार निकलती है, वो उसी में से निकलती, क्योंकि हमारा फेवरेट यम्मी फूड्स आ गया मेरे सामने और हमारे मुंह से पानी आ गया, ठीक। अब जब पानी आ गया तब उस खाने में जब आप उसको क्या करेंगे, चबाएंगे, जब उसको महीन करेंगे तब उसी में वो मिल जाएगा, ठीक है। और जब दांत इसको पीस रहा होगा ये छोटे-छोटे टुकड़ों में, तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, मैस्टिकेशन। मैस्टिकेशन का मतलब होता है चबाना। तो हम जब चबाएंगे तो उसमें लार क्या होगी, मिल जाएगी। अब आती है बारी आपकी टंग की, जो जीभ होती है, टंग क्या करती है, इसका काम क्या है। तो टंग एक तरह से देखिए कैसी है, एक तरह से यह है। अब देखिए आपको टंग दिखाते हैं, हम्म, ये देखिए टंग है, मुंह बाके दिखा रही है। तो टंग जो होती है देखिए ये मांस का ही एक क्या है, आर्गन है, ये एकदम टोटल मांस है, मस्कुलर आर्गन है। और ये किससे जुड़ी रहती है, ये आगे नीचे जो पीछे और नीचे किससे जुड़ी रहती है, आपके बकल कैविटी में जुड़ी रहती है। और ये कई तरफ मूव कर सकती है। जब ये मूव करती है तो क्या-क्या काम करती है, सबसे पहले जो खाना आपने च्यूड किया है, चबाया है, उसमें सलाइवा को मिलाएगी। दूसरा काम, आप कोई खाना खाते हैं तो जीभ बाहर निकाल के उस पर रखते हैं। ऐसा आपका जीभ अगर दर्द करने लगे तो आप जीभ बाहर नहीं, खाना नहीं खा पाएंगे, क्योंकि जीभ पर ही आधा लोग खाना रख के खाते हैं। आप ऐसा नहीं कि मुंह में उंगली डाल के लेके चले जाएंगे। तो ये क्या करती है, निगलने में, स्वालो। तो आप स्वेल स्वेलो कर रहे हैं या स्वालो कर रहे हैं, मतलब कहने का है कि आप निगल रहे हैं। कोई फूड निगलते हैं तो आप क्या करते हैं, स्वालोइंग। तो आप जब फूड निगल रहे हैं तो किसकी सहायता से निगलते हैं, जीभ की सहायता से। और फिर क्या काम करता है, मान लीजिए आप आगे से तो चबाएंगे नहीं, आपको खाना हर दांत के पास लेके जाना है कि भाई चबाओ इसको, इसको पीस पीस के वो करो, महीन कर दो। तो जब इसको महीन करता है तो ये डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में क्या ले जाती है, फूड को ले जाती है। और अगला काम क्या है कि यह टेस्ट बताती है कि कहाँ पे नमकीन है, साल्टी है, कहाँ पे मीठा है, कहाँ पे खट्टा है, कहाँ पे कड़वा है। ये डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स होते हैं टंग के, उसी को ये दिखाता है। जैसे देखिए, अब आपको पहला शुरू से दिखाते हैं। देखिए, जो स्वीट है, जो स्वीट है वो आगे के पार्ट्स में होते हैं। कहीं कहीं बुक में जो स्वीट्स होते हैं वो आपको अलग अलग जगह दिखाएगा, लेकिन देखिए इसमें जो दिखा रहा है आप उसको ध्यान से देख लीजिए। जो स्वीट्स होते हैं, मीठा होता है, एकदम आगे होगा, और जो उसके बाएं और दाएं साइड देखिए वो साल्टी होगा, नमक वाला। आप देखेंगे जब मीठा खाते हैं तो आपको, जब खूब ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आपका यहीं पे एकदम लाल हो जाएगा, एकदम जैसे यहीं पे मुंह पे पानी आएगा, एकदम यहीं पे स्वाद मिलना शुरू होगा, आप बीच में नहीं रखेंगे। तो जो स्वीट होता है वो अक्सर आगे होता है या तो बीच में होता है, ठीक है। तो आगे और बीच में आपका क्या हो गया, स्वीट हो गया, मीठा हो गया। बाएं और दाएं आपकी जीभ के क्या हो गया, नमक वाला स्वाद हो गया। तो आप जब भी नमकीन खाते होंगे तो यहाँ से टेस्ट निकल पता चलता है कि नमकीन है। और अगर आप खट्टा खाएंगे तो बीच जीभ जो बीच भाग है उसके बाएं और दाएं आपका खट्टा चीज़ निकलता है, सोर। तो सोर जो होता है वो क्या होता है, खट्टा। तो यहाँ पे जीभ का पार्ट्स क्या बताता है, खट्टा। और एकदम पीछे जाएंगे तो जब आप कड़वा खाएंगे कोई चीज़ तो आपको यहीं पे कड़वा लगता है, जैसे लगता है कि यहीं गर्दन में जाम हो गया, गला वाला एकदम अजीब सा लगता है। मान लीजिए आपको करेला का जूस पिला दिया गया, आप कहें अरे क्या गजब खराब लग रहा है, एकदम पानी नहीं पियेंगे और हो सकता है उल्टी उल्टी भी कर दें।
तो क्यों करते हैं? क्योंकि बीटर टेस्ट जो होता है, कड़वा टेस्ट यहीं पे दिखाई देता है, यहीं पे एहसास होता है। और आगे रख देंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कड़वा है कि क्या है। तो इसलिए कहते हैं कि दवा रखिए, तुरंत निगल जाइए। अगर पीछे लेके गए हैं, वहाँ पे अटक गई दवा जहाँ पे बीटर टेस्ट है, तो आपको स्वाद क्या लगने लगेगा, कड़वा लगने लगेगा और आपको ये पसंद नहीं आएगा। तो जीभ के देखिए अलग अलग पार्ट्स होते हैं। ये मत सोचिएगा कि हमको मीठा नमकीन सब खा रहे हैं एक साथ मिला के तो पता नहीं चलेगा। हर जीभ जो होती है सबकी अलग अलग जगह अलग अलग पार्ट्स में अलग अलग टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका MOUTH AND BUCCAL CAVITY। अगला है माउथ से नीचे उतरिए, बकल कैविटी से नीचे जाइए तो आपको जो पोर्शन मिलेगा उसका नाम है ईसोफेगस। जो ईसोफेगस होता है जिसे फूड पाइप के नाम से जानते हैं, वो हम अगले क्लास में पढ़ाएंगे। कोई भी क्वेश्चन हो आप हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो में अगर कोई दिक्कत हो देखने में तो आप बता उसको हाई क्वालिटी कर लीजिए और उसको समझने का प्रयास करिए, ठीक है। ओके।